हाय बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे। ठीक है, welcome to paper hacker YouTube channel by Raj sir. आज हम लोग पढ़ेंगे <clears throat> प्रश्न नंबर सिक्स। पिछले वीडियो में हमने प्रश्न नंबर फाइव तक पढ़ाया था आप लोगों को। B part one second semester defence and strategy studies, सैन्य व्यवस्था। B A part one second semester का सैन्य व्यवस्था पढ़ेंगे हम लोग। ठीक है बच्चों, B A part one semester second का सैन्य व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था पढ़ेंगे हम लोग। ठीक है, प्रश्न नंबर सिक्स। पिछले वीडियो में प्रश्न नंबर फाइव तक हमने बताया था, आगे प्रश्न नंबर सिक्स का जो हम बताने जा रहे हैं आप लोगों को, क्या कह रहा है? गुप्तकालीन सैन्य संगठन और शस्त्रास्त्र एवं युद्ध कला का वर्णन कीजिए। ठीक है, गुप्तकालीन सैन्य संगठन क्या था, संगठनात्मक रूप उसका क्या था, और उसके शस्त्रार्थ, उसके शस्त्र जो थे और युद्ध कला क्या थी, उसका स्पष्टीकरण करना है, उसका वर्णन करना है। ठीक है बच्चों, अथवा में यहाँ दिया हुआ है सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सैन्य व्यवस्था एवं युद्ध कला पर एक निबंध भी लिखना है। ठीक है, अथवा यहाँ भारतीय सैनिक पद्धति में गुप्त काल एक नए मोड़ का दिग्दर्शन कराता है, इस कथन से आप कहाँ तक सहमत हैं, समीक्षा कीजिए। इस कथन से आप कहाँ तक सहमत हैं, इसका हम लोग को समीक्षा करना है। ठीक है, उत्तर देखिए यहाँ क्या कह रहा है। मौर्य वंश के पतन के बाद दक्षिण भारत में सातवाहन वंश के राजाओं ने एक शक्तिशाली साम्राज्य की स्थापना करने में सफलता प्राप्त की। जब मौर्य वंश का पतन हो गया तो दक्षिण भारत में जो है सातवाहन वंश, दक्षिण भारत में कौन वंश? सातवाहन वंश। सातवाहन का वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? सिमुक। कौन था? सिमुक। सिमुक जो था सातवाहन वंश का सबसे प्रतापी राजा था। वो जो है सफलता प्राप्त की साम्राज्य स्थापित करने में, शक्तिशाली साम्राज्य स्थापित करने में सातवाहन वंशों ने सफलता प्राप्त की। लगभग 300 वर्षों तक सातवाहन जो है राजाओं ने अपने प्रबल सैन्य शक्ति से विदेशी आक्रमणकारियों को दक्षिण में प्रवेश का मौका नहीं दिया। 300 वर्षों तक, बाप देखिए यहाँ 300 वर्षों तक जो है सातवाहनों ने दक्षिण भारत में जो है आने से कोई भी विदेशी शक्ति को रोक के रखा हुआ था। और ठीक है, मौर्य वंश के पश्चात सातवाहन आए। सातवाहन जो है 300 वर्षों तक बहुत ही प्रतापी राजा उसमें हुए। उसमें जो है कोई आने नहीं दिया दक्षिण भारत में किसी को, विदेशी आक्रमणकारी को। किंतु उसके पश्चात आंतरिक विग्रह एवं अनेक नए राज्यों की स्थापना तथा विदेशी आक्रमणकारियों शकों ने इस वंश का भी अंत कर दिया। जब भी हम परास्त होते हैं तो फूट डालो और राज करो की नीति से जो है अपने में कलह करके, जब यूनिटी नहीं रहेगी हम लोग में तो कोई भी हम लोग में घात लगा देगा, कोई भी हम लोग में आक्रमण कर देगा, अटैक कर देगा। इसलिए जो है सातवाहनों में अपने में झगड़े होने लगे, आपसी झगड़े, और इसके बावजूद इसके फलस्वरूप ऐसा एक नया मोड़ मिला जो है शकों, शक जो है उसमें सेंध लगा दिए और यहाँ जो है पहुँच गए, इस वंश का भी अंत कर दिए, सातवाहन वंश का शकों अंत करके और एक नए वंश का स्थापना कर दिए और उसका अंत कर दिए सातवाहन का। ठीक है बच्चों, देखिए यहाँ गुप्त साम्राज्य का अभ्युदय कब हुआ था वो देखना है हम लोग को। गुप्त साम्राज्य का अभ्युदय चौथी शताब्दी तक भारत में छोटे छोटे स्तरीय देशी एवं विदेशी राज्य बनते बिगड़ते रहे। चौथी शताब्दी तक छोटे छोटे राज्य बनते थे और बिगड़ते रहते थे। ठीक है, इस कारण इस अवधि में सैन्य विकास अवरुद्ध सा हो गया। इस कारण इस अवधि में जो सैन्य विकास हुआ वो अवरुद्ध सा हो गया, वो रुक सा गया। ठीक है, किंतु इस शताब्दी से पूर्व ही चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त साम्राज्य द्वितीय मगध साम्राज्य की ऐसी आधारशिला स्थापित की जिसने अपने आचार्य कौटिल्य के पद चिन्हों पर चलकर मौर्य की भांति सैन्य शक्ति के चतुर्मुखी विकास को संभव बनाया। और इस काल में जो है मौर्य वंश का चंद्रगुप्त जो थे वो ऐसी शक्तिशाली सेना और ऐसी ढांचागत नीति के अपनाए जो एक शक्तिशाली साम्राज्य की स्थापना कर चतुर्मुखी विकास करने में संभव हो पाया था। महाराज धीराज की पदवी धारण करने वाले चंद्रगुप्त प्रथम ने उत्तराधिकारियों समुद्रगुप्त एवं चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य तथा स्कंदगुप्त ने भी छोटे-छोटे राज्यों को जीतकर अथवा अपने में मिलाकर एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की ओर सैन्य शक्ति के पुनरुत्थान में न केवल महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, अपितु प्राचीन भारतीय सैन्य शस्त्रास्त्र के इतिहास को एक नया मोड़ देने का श्रेय प्राप्त किया। ठीक है, गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त, ठीक है, गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त में स्कंदगुप्त, विक्रमादित्य, कौटिल्य ये सब थे जो है, और महाराज धीराज की पदवी धारण करने वाले चंद्रगुप्त के उत्तराधिकारी थे। महाराज धीराज की कौन कौन उपाधि धारण किया था बच्चों? तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, जिसे चंद्रगुप्त द्वितीय का इतिहास में विक्रमादित्य के नाम से जो है बहुत बार वर्णन मिलता है और सबसे प्रसिद्ध कहिए मानिए तो सबसे प्रसिद्ध जो है राजा के रूप में इनका वर्णन मिलता है। तो महाराज धीराज की उपाधि से समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, विक्रमादित्य तथा स्कंदगुप्त जो है ये ने भी छोटे छोटे राज्यों को जीता था। कौन? ये सब, और अथवा अपने में मिलाकर एक विशाल साम्राज्य का स्थापना किए थे और एक सैन्य शक्ति का पुनरुद्धार किए थे, एक बड़ी सी सैन्य शक्ति का जो है पुनर्गठन किए थे और महत्वपूर्ण भूमिका के अदा किए थे। अपितु प्राचीन जो है, प्राचीन भारतीय सैन्य शस्त्राजी के इतिहास को एक नया मोड़ ये लोग देने का प्रयास किए। देखिए क्या कह रहे हैं, गुप्त राजाओं ने छोटे छोटे राज्यों को जीतकर विशाल साम्राज्य की स्थापना की थी। गुप्त राजा जो थे छोटे छोटे राज्य को जीतकर एक विशाल साम्राज्य की स्थापना कर लिए थे। तो की किंतु उनमें अधिकांश को उन्होंने आंतरिक स्वतंत्रता की छूट दी थी और ऐसे नहीं थे, सताते नहीं थे बलपूर्वक, उनमें आंतरिक स्वतंत्रता की छूट भी दिए हुए थे। इसके बदले उनसे निश्चित कर लेना था तथा आपातकालीन स्थिति में सैन्य सहायता की परंपरा शुरू किए थे। आपातकाल में सैन्य व्यवस्था और सैन्य संपदा की वो जो है परंपरा शुरू की, जिसने सामंत प्रथा को प्रोत्साहित किया। गुप्त आलेखों के अनुसार, गुप्त लेख जो लिखे हुए हैं उनके अनुसार कुछ वर्णन किए गए हैं कि इन राज्यों के सामंत शासकों को महाराज, इन राज्यों के सामंत शासकों को क्या किया गया, महाराज, महासेनापति, महासामंत आदि की उपाधि से वर्णन किया गया, की जाती थी। इस प्रकार गुप्त काल में युद्ध हेतु पर्याप्त मात्रा में जो है सामंती सेना उपलब्ध हो जाती थी। सामंती सेना उपलब्ध, अतः अस्थायी सेना रखने का महत्व धीरे धीरे कम होने लग, अस्थायी सेना का महत्व धीरे धीरे इसमें कम हो। पहले लोग अस्थायी सेना रखा करते थे, तो अस्थायी सेना रखने का महत्व कम कर दिया गया। सैन्य संगठन क्या था इनका, देखिए सैन्य संगठन गुप्तकालीन सैन्य व्यवस्था के अंतर्गत की सेना को आधिपत्य के बावजूद आंतरिक शांति एवं सुव्यवस्था हेतु अस्थायी सेना रहती थी, अस्थायी सेना रहती थी, ठीक है, उस काल में। परंतु आवश्यकता अनुसार अस्थायी सैनिकों की भर्ती की भी व्यवस्था रहती थी। अस्थायी जैसे कि आजकल कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर, संविदा बेसिक पर बहाली होती है तो वो अनपरमानेंट होती है, परमानेंट नहीं होती है। तो उसी काल में, गुप्त काल में भी अस्थायी सेना की नींव तो रखा ही गया और अस्थायी सेना की भी नींव रख दी गई। ठीक है बच्चों, सैनिक भर्ती और वेतन, इसका क्या प्रोसेस था, देखिए यहाँ गुप्तकालीन सेना में सभी वर्गों के योग्य एवं साहसी व्यक्तियों के भर्ती की व्यवस्था थी। योग्य थे और साहसी जो थे, बिहेवियर से अच्छे थे और ब्रेव बहादुर थे, उनकी भर्ती होती थी। किंतु इसमें क्षत्रिय को प्राथमिकता दी जाती थी। क्षत्रिय जो है बाहुबल, ब्राह्मण के मुख से क्या ब्राह्मण उत्पन्न हुए, ब्रह्मा के मुख से। बाजू से क्षत्रिय लड़ाई के लिए प्रसिद्ध रहते थे, जंघाओं से वैश्य और शूद्र पैरों से उत्पन्न हुए थे। तो बाहुबल के लिए क्षत्रिय का उपयोग किया, क्षत्रियों को प्राथमिकता दी जाती थी उसी समय से। ब्राह्मण, वैश्य एवं अभी हमने बताया शूद्रों द्वारा भी इस काल में सैन्य कार्रवाई करने का प्रमाण मिलता है। गुप्त काल में ब्राह्मण, वैश्य और शूद्र द्वारा भी सैन्य कार्रवाई करने का प्रमाण मिला हुआ है, ठीक है। इस काल में वित्त विभाग का उल्लेख यह प्रमाणित करता है कि अस्थायी सेना के सैनिक जो थे तथा पदाधिकारियों को वेतन एवं भत्ते देने की समुचित व्यवस्था थी, एक उचित व्यवस्था किया करते थे, ठीक है। सैनिक वित्त विभाग का अध्यक्ष रण भंडारण कहलाता था, उचित व्यवस्था का विवरण किया था और वित्त विभाग का अध्यक्ष रण भंडागार कहलाता था। चीनी यात्री फाहियान के अपने विवरण में राजा के प्रतिहार तथा सहचरों के वेतन भोगी होने का प्रमाण मिलता है। अपने विवरण में राजा के प्रतिहार तथा सहचरों के वेतन भोगी होने का भी प्रमाण मिलता है। सैन्य प्रशिक्षण भी हुआ सकता था, ट्रेनिंग होती है पुलिस की, फोर्स की, उसी तरह उसमें भी सैन्य प्रशिक्षण होता था। देखिए इस काल में सैन्य प्रशिक्षण के स्तर के संबंध में कोई ठोस प्रमाण नहीं मिलता है। उपलब्ध न होने के बावजूद यह माना जा सकता है कि गुप्त सम्राटों की दिग्विजय लालसा जो थी, दिग्विजय लालसा क्या थी? दिग्विजय लालसा जो उनकी थी, उपलब्ध न होने के उपलब्ध न होने के बावजूद यह माना जा सकता है कि गुप्त सम्राटों की दिग्विजय लालसा एक बाह्य आक्रमणकारियों को परास्त कर बड़े साम्राज्य की स्थापना सुप्रशिक्षित सेना के अभाव में शायद ही संभव हो पाता। अतः सैन्य प्रशिक्षण की इस काल में कोई न कोई अवश्य व्यवस्था रही होगी, ठीक है। सेनांग, सेनांग क्या कर रहा है? गुप्तकालीन आलेखों में तीन प्रकार के सेनांगों का उल्लेख मिलता है। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। पैदल सेना, अश्वरोही सेना तथा गज सेना। पैदल सेना, अश्वरोही सेना, गज सेना, तीन प्रकार की सेना थी। धरातली प्रतिकूलता तथा युद्ध में गति महत्वपूर्ण अस्थायी स्थान न होने के कारण रथ सेना का यौधिक उपयोग भले ही सीमित रह गया हो, किंतु चतुरंग बल किसी न किसी रूप में अवश्य था। चतुरंग बल किसी न किसी रूप में क्या था? अवश्य ही हुआ करता था। इस काल में सेनानांगों में अश्वरोही सेना को सर्वाधिक महत्व प्राप्त था, क्योंकि विशाल साम्राज्य के नियंत्रण एवं संरक्षण हेतु अपेक्षित गति सर्वाधिक अश्वरोहियों में ही निहित थी। यह संभव है कि भारतीय शासकों ने विदेशी आक्रांताओं की कुशल अश्वरोही सेना से प्रेरणा लेकर इस सेना को प्रमुख सेनांग रूप में स्वीकार किया हो और उसे शक्तिशाली बनाने का प्रयत्न भी किया हो। गुप्त सम्राट शत्रु सेना को भयभीत करने और अपनी सेना के बचाव हेतु गज सेना को भी महत्वपूर्ण मानते थे। गज सेना को भी महत्वपूर्ण मानते थे। बेर संतर जातक में संजय की सेना में चौदह हजार हाथियों का उल्लेख इसी तरह पहले रहा करते थे सभी। चौदह हजार हाथी, दस हजार, बीस हजार, सब इसी तरह रहा करते थे, ठीक है। चौदह हजार हाथियों का भी उल्लेख तथा महाकवि कालिदास द्वारा कलिंग देश के राजा के पास विशाल सेना का उल्लेख का प्रमाण मिलता है। विशाल विशाल सेना हुआ करती थी, ठीक है। अश्व एवं गज सेना का साथी युद्ध भूमि के सभी क्षेत्रों में सफल यौद्धिक कार्रवाई करने में सक्षम पैदल सेना भी विजित प्रदेशों में समुचित अधिकार बनाए रखने के लिए अवश्य एवं महत्वपूर्ण समझी जाती थी। अवश्य समझी जाती थी और महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट समझी जाती थी। इस काल में गुप्त राजाओं के पास नौसेना होने का भी उल्लेख मिलता है। नौसेना होने का भी उल्लेख मिलता है। समुद्री सेना थी। मौर्य काल की भांति इस काल में भी नौकाओं और जलयानों के प्रमाण भी मिलते हैं। मौर्य काल में भी नौकाओं और जलयान का प्रमुख मिलता है। इस तरह समुद्रगुप्त का साम्राज्य विस्तार सिंघल तथा अन्य समुद्री द्वीपों तक संभवतः सशक्त जल सेना के अभाव में संभव नहीं था। इसी प्रकार चंद्रगुप्त द्वितीय द्वारा पराजित सौराष्ट्र तथा मालवा के शकों द्वारा जो है जावा में उपनिवेश बनाया जाना तथा चीनी यात्री फाहियान द्वारा अंतिम समुद्री यात्रा मार्ग से करना नौ शक्ति एवं साधनों के उपयोग के प्रमाण मिलते हैं। चीनी यात्री जो है फाहियान आया था, वो अंतिम यात्रा जो है समुद्र मार्ग से कर रहा था नौ शक्ति द्वारा, नौ सेना की शक्ति द्वारा, और साधनों का उपयोग भी किया हुआ था। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा होगा आप लोग को। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा बच्चों। शस्त्रास्त्र पढ़ेंगे हम लोग कि शस्त्रास्त्र में क्या उपयोग किए गए थे। शस्त्रास्त्र, शस्त्रास्त्रों के क्षेत्र में इस काल में कोई नई प्रगति दृष्टिगत नहीं होती है, कोई नई प्रगति दृष्टिगत नहीं होती है। अधिकांश आक्रामक एवं सुरक्षात्मक हथियार मौर्यकालीन ही थे। आक्रामक हथियारों में धनुष, बाण, भिंडी पाल, तलवार, छुरे के समान फलों वाला चक्र तथा गदा प्रमुख होते थे और सुरक्षात्मक उपकरणों वर्ग कवच तथा शस्त्रार्थ सिर में लगाने वाले शस्त्रार्थ इस काल में घोरथों एवं घोड़ों को कवचित करने का भी उल्लेख मिलता है। साथ ही नींद ला, लाने वाले अस्त्र तथा शत्रु पर वार करने के बाद वापस आने वाले सम्मोहन अस्त्र का भी उल्लेख किया गया है। दुर्ग रचना किस टाइप से, दुर्ग का निर्माण किला बनाया जाता था, उसका निर्माण किया जाता था। पूर्ववर्ती कालों की भांति इस काल में शत्रु आक्रमण से नगर की सुरक्षा हेतु सुदृढ़ बनाए जाते थे, जिनके चारों ओर जलपूर्ण खाई रहती थी। संभवतः सामंत भी अपने अपने राज्यों की सुरक्षात्मक दुर्ग रचना अपनाते रहे होंगे। युद्ध यात्रा, ठीक है, इस काल में युद्ध यात्राएं सामान्यतः वर्षा समाप्ति के बाद की जाती थी। युद्ध यात्रा जो की जाती थी वर्षा ऋतु के समाप्त होने के बाद किया। अगस्त नक्षत्र उदय होने पर शरद ऋतु को युद्ध यात्रा हेतु उत्तम माना जाता था। शरद ऋतु को उत्तम माना जाता युद्ध यात्रा युद्ध यात्रा हेतु। राजवंश में युद्ध यात्रा के दौरान आवश्यकता अनुसार चार व्यूहों की रचना कर आगे बढ़ने का उल्लेख मिलता है। चार व्यूहों की रचना कर आगे बढ़ने का उल्लेख मिलता है आवश्यकता अनुसार। इस काल में शत्रु विषयक सूचनाएं प्राप्त करने के लिए गुप्तचरों की भी व्यवस्था रहती थी, ठीक है, गुप्तचर की व्यवस्था रहती थी। युद्ध क्षेत्र में अनेक प्रकार के वाद्य यंत्रों एवं पताकाओं के प्रयोग किए जाने का भी उल्लेख रघुवंश में किया गया है। अनेक प्रकार के वाद्य यंत्रों और पताकाओं का प्रयोग करने की भी उल्लेख की गई है इसमें, ठीक है। बच्चों समझ में आ रहा होगा आप लोग को। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। युद्ध नीति एवं युद्ध कला का विकास देखिए, गुप्तकालीन सम्राट आचार्य कौटिल्य के पद चिन्हों पर चलने के बावजूद कूट युद्ध कूट युद्धों की तुलना में धर्म युद्धों को ही प्राथमिकता देते थे, ठीक है। रघुवंश में उल्लेखित वर्णन से यह पता लगता है कि पैदल से पैदल, रथी रथियों से, अश्वरोही अश्वरोहियों से, अर्थात सामंत सेना ही युद्ध करती थी, जो कि धर्म युद्धों के नियम के अनुकूल था। धर्म युद्ध, अधर्म युद्ध नहीं, धर्म युद्ध। धर्म युद्ध का मतलब ये हुआ कि जैसे अगला वार कर रहा है उसी टाइप से हम भी सेम जो है अधर्म करके नहीं, धर्म युद्ध के हिसाब से चलेंगे, ठीक है। तो पैदल पैदल सेना से करती थी युद्ध, अश्वरोही सेना अश्वरोही सेना से, गज सेना गज सेना से, रथ सेना रथ सेना से, सभी नियम के अनुकूल जो है युद्ध किया करते थे, वही धर्म युद्ध कहलाता था। इस काल में दुर्गों पर आधारित स्थिर युद्धों की तुलना गतिशील मैदानी युद्ध अधिक हुए। संभवतः इसलिए गुप्त सम्राटों ने कम गतिशील रथों एवं मंद गति वाले हाथियों की तुलना में युद्ध हेतु अश्वरोही सेना को सर्वाधिक महत्ता प्रदान की। अश्वरोही सेना को क्या किए? अधिक महत्व प्रदान किए। युद्ध में जय पराजय का निर्णय जो है बहुत बड़ी सीमा तक अश्वरोही सेना पर आधारित थी। जय पराजय का निर्णय अश्वरोही सेना पर आधारित हुआ करती थी। अश्वरोही सेना मेन मानी जाती थी, मेन भूमिका। इसलिए इस काल में भारी प्रकार के सशस्त्र अश्वरोहियों पर अधिक भरोसा किया जाता था। अश्वरोहियों पर अधिक भरोसा, अधिक फोकस किया गया। कालिदास के अनुसार अश्वरोही जो थे घुटनों तक का कवच धारण करते थे, ज्यादा उन पर खतरा रहता था, डेंजरस, इसलिए जो है अश्वरोही उन पर ज्यादा फोकस करके और उन पर ज्यादा जो है कवच का धारण कराता। एक लंबे भाले तथा बाणों के तरकस सहित धनुष से सुसज्जित रहता था। पहले भी वीडियो में मैंने बताया था इसको, इस चीज़ को, और फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि लंबे भाले तथा बाणों के तरकस सहित धनुष से सुसज्जित रहता है। इस प्रकार इस काल की युद्ध कला ने प्राचीन भारतीय युद्ध कौशल को बहुत बड़ी सीमा तक परिवर्तित एवं परामार्जित कर दिया था। इसलिए गुप्त काल में सैन्य पद्धति के विकास का काल कहा जाता है। गुप्त काल में क्या कहा जाता है? सैन्य पद्धति के विकास का काल कहा गया है। ओके बच्चों, ओके बच्चों, देखिए यहाँ युद्ध कला ने प्राचीन भारतीय युद्ध कौशल को बहुत बड़ी सीमा तक परिवर्तन, परिवर्तित एवं परिमार्जित कर दिया था, इसलिए गुप्त काल में सैन्य विकास का काल कहा जाता है। ओके बच्चों, आप लोग को तो समझ में आ गया होगा, गुप्त काल को सैन्य पद्धति का विकास काल कहा जाता है। अब आप लोग का उत्तर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में अगला क्वेश्चन बताएंगे आप लोग को बच्चों। तब तक के लिए बाय। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching, thanks Bareilly.